आज हम लोग जानेंगे आइनिक मोबलिटी और आइनिक वेलोसिटी के बारे में तो आइन्स क्या होते हैं हम लोग जानते कि आइन्स जो होते हैं वो चार्ड पार्टिकल होते हैं अगर positive ion है तो उसे हम लोग cation करते हैं और negative ion है तो उसे हम लोग anion करते हैं यही ions जो होते हैं यानि की cation और anion वो responsible होते हैं किसी electrolyte के conductance के बारे में यह ionic mobility and ionic velocity जो है यह दो chemical concept है जो हमें describe करने का describe करते हैं इसके through हम लोग cation और anion के movement को अगर यह elected medium के through move कर रहे हैं उससे हमें तो ionic mobility क्या है then ionic mobility is the ability of ion to move through a electrolytic medium under a potential gradient ionic mobility ions की ability है जो जिसके through वो लोग क्या करते हैं किसी भी electrolytic medium में move करते हैं अगर उस medium में potential gradient यानि की electric current जो हो वो फ्लो कर रहा है उस समय और यह क्या होगा यह constant potential gradient रहता है तो that is speed of an ion under unit potential gradient is called ionic mobility ionic mobility क्या है ions का speed अगर हम unit potential gradient जो है electrolytic medium में use कर रहे हैं उस समय तो मान लिजिए कि हमारे पास एक sale है एक sale है जिसमें हमने क्या किया है यह sale है और इसके अंदर इस electrode के बीच का जो distance है वो one centimeter unit है यह L है ठीक है इसको length को हमने L मान लिया और इसमें जो electrodes हैं उसको हमने एक battery से add कर दिया जिसके लिए क्या है यह वी वोल्ड का है अब यह माइनस वाला टर्मिनल से जो electrode जूड़ा रहेगा उसे हम लोग cathode कहेंगे और positive जो टर्मिनल होगा उससे जो electrode जूड़ा रहता है उसे हम लोग anode करते हैं यह है anode और यह है cathode तो जो यह आयन इसमें हमाल लिजए हमने NaCl डाल दिया है इसके अंदर हमने NaCl डाल दिया है तो यह NaCl क्या होगा जब solution में जाएगा तो यह स्पीड से यह Cl- और यह Na प्लस जो है इन electrodes की तरफ मूफ करता है उसे हम लोग क्या करते हैं आयनिक mobility करते हैं और potential gradient को हम लोग कैसे define करते हैं कि applied EMF potential gradient is equal to applied EMF by distance between electrodes तो हाँ पर distance हमने L लिया है और applied EMF V था तो potential gradient क्या हो जाएगा V by L इसे हम लोग E से denote कर रहे हैं इसके लिए हमारे unit क्या हो जाएगा वोल्ट पर सेंटिमीटर अगर हम लोग इस आयनिक mobility को इटा से define करें तो इसके लिए क्या हो जाएगा यह equal होता है V by E के यह वी क्या है velocity है ions का and E क्या है यह है applied electric field या फिर हम इसे कह सकते है potential gradient जो यह E है वो depend करता है यह जो E है वो depend करता है resistance के current के और जो voltage हम यूज करते हैं उसके तो जैसे ही अगर हम increase करेंगे current को जैसे ही हम current को increase करेंगे यानि कि आई से हम लोग करते है current को जैसे ही हम I से को increase करेंगे तो उस समय क्या होता है कि ionic mobility भी increase कर जाती है अगर हम SI unit निकालना चाहें ionic mobility का वह तो वह किस तरह कर सकते हैं कि हम जानते हैं कि ionic mobility is equal to V by E क्या है अपला यह वह यह potential gradient है potential unit अगर हम निकाल रहे हैं SI unit निकाल देहां तो velocity के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे मीटर पर सेकंड और पोटेंसियल ग्रेडियंट क्या होगा वोल्ट पर मीटर तो हमारे पास जो unit निकाल के आता है Aionic Mobility का وہ होता है मीटर पर स्कौाएर मीटर स्कौाइर पर वोल्ट पर सेकंड का होता है मीटर स्कौाइर पर वोल्ट पर सेकंड और हम लोग कटायन के लिए कटायन के लिए अगर Aionic Mobility को define करें तो से हम लोग कर सकते है velocity of कटायन by जो भी Applied पोटेंसियल ग्राडियन्ट है वी वाई एल और हमनों जानते हैं कि इन्फनाइट डेलूसन यह कितने के बराबर होगा लेम्डा प्लस के यानि कि जो भी कंडक्टेंस इस कटायन के लिए मिल रहा है हमें कटायन से जो कंडक्टेंस हो रहा है उसके और जो चार्ज है कटायन पे जो यूनिट चार्ज है कटायन पे इन्टू एफ एफ क्या है यहां पर फराडे इन्टू एफ अगर हम चाहें तो यह सेम चीज हम लोग अनायन के लिए भी दे सकते हैं वहां पर अनायन के लिए आयनिक मोबिलीटी क्या हो जाएगी वैलोसीटी ऑफ अनायन बाई वी क्या है अप्लाइड वोल्ट है जो अप्लाइड एमफ है यह किसके बराबर हो जाएगा कंडक्टेंस ड्यू टू अनायन बाई चार्च यूनिट चार्ज ऑन कटायन इन्टू फराडे फराडे कितने के इक्वल होता है 96500 कूलंब के बराबर होता है इन सभी का यूज हम लो कहां करेंगे नुमेरिकल में इसका यूज होगा तो यहां पे क्या है जो वेलोसीटी है काटायन की वी माईनस जो है वह वह वेलोसीटी है अनायन की जो क्या है पोटेंश यल passive applied and L जो है separation between electrode L plus क्या है ionic conductance of positive ion यानि की cation and L lambda minus क्या है ionic conductance of anion Z plus क्या है unit of charge on cation मान लीजिए हमने mg2 plus लिया तो यहां पर Z क्या हो जाएगा यानि की Z का value हो जाएगा 2 अगर यहां प्लस रहता तो क्या हो दर जाएगा जेड़ इसी कल टू इस तरह से होते जाएगा वैसे ही और जेड माइनस क्या था unit of charge on anion c l माइनस अगर है तो यहां पर कितना charge है c l पर एक unit है तो जेड माइनस क्या हो जाएगा वन उसी तरह से अगर जिस तरह का भी वहां पर कटायन या अनायन हमारे इलेक्टोलाइट में है उसके लिए हम जेड निकालेंगे ठीक है और एफ क्या होता है 965 00 कुलम अब हम absolute ionic mobility भी निकालते हैं जब absolute निकालेंगे तो हमें क्या होता है कि ionic mobility at infinite dilution तो हमें क्या निकालना होगा कि हम भी वाई एल तो सेम रह जाएगा केवल कटायन और अनायन की वेलोसिटी at infinite dilution भग में पता होना चाहिए तो हम निकाल सकते हैं ionic mobility at infinite dilution for cation is equal to velocity of cation at infinite dilution by voltage applied by length of between electrodes जो की इक्वल होगा किसके जो की इक्वल होगा इस इस लेम्डा प्लस at infinite मतलब जो conductance due to cation at infinite dilution by z plus into f z plus क्या है unit charge on cation and f क्या है faraday constant वैसे ही ionic mobility for anion क्या हो जाएगा velocity of anion at infinite dilution by potential gradient यह constant रहेगा जो की इक्वल होगा किसके बराबर conductance of anion at infinite dilution by unit charge on anion into faraday constant इस तरह से हम लोग क्या सकर सकते हैं ionic mobility जो है anion और कटायन का निकाल सकते हैं अब हम जानते हैं कि anionic velocity क्या होती है कि जब हम लोग कहीं पर भी electric field जो होता है applied करेंगे तो ions move करेंगे और यह जो आयन का speed होगा वो dependent करता है कि कैसा आयन है उसका charge क्या है shape कैसा है size कैसा है अगर कोई चीज heavier है blockier आयन है मतलब कि उसका heavy है ज्यादा weight का है तो क्या अगर वो slowly movement करेंगा और उस वक्त हम लोग जो है velocity of ion जो है उसका mathematically हम लोग देते हैं अगर define करना चाहें तो इसको कर सकते हैं कि ionic velocity is the velocity when an electric field is applied in ions ions move the motion of ion is characterized by charge shape and size and heavier and bulkier ion moves slowly and the velocity of ion is given mathematically जब हम लोग electric field applied करें उस समय किसी ion की क्या velocity होगी उसे हम लोग ionic velocity बोलते हैं तो इसे हम लोग देते हैं v is equal to e into q by f यह जो q है वही है unit charge जो हमने वहाँ z से define कर रहे तो इसको हम लोग सकते हैं e into z by f जहां यहां पे v जो है वह velocity है ions की v जो है velocity है ions की f जो है coefficient of friction है जो की electrolyte जब हम जो है यूज करते हैं तो movement में वह friction हमें चुकी ions को देता है तो वही f है वही coefficient of friction यहां पे हम लोग देते हैं and e is applied electric field यहां पर क्या e क्या है applied electric field है जो की बरावर होगा कितने के v by l के यह e कितने के equal है v by l के और q क्या है net charge जिसे हम लोग z से यह वहाँ पर define करते thank you और z दोनों लिखा हुआ हमें मिल सकता है दोनों बात सेम है when an iron moves through a medium the medium exerted friction force on iron कभी भी हम आयन जो हम ले रहे हैं वह किसी electrolyte में ले रहे हैं किसी medium में वह रहेगा तो जब यह iron move करेगा तो वह medium जो है उसको friction देगा इसी वज़ा से हम लोग यहां पर यह जो term है f का use करते हैं इसको use करते हैं और ionic velocity को हम लोग drift velocity भी इसलिए नाम दिया जाता कि ionic velocity is also called drift velocity और अगर ionic velocity और हम ionic mobility के बीच में अगर relation को define करना चाहा है तो यह हमारे पास relation है कि ionic velocity is equal to ionic mobility into applied electric field और जो unit होता है जो velocity का unit होता है वह ही ionic velocity का भी unit होता है meter per second SI unit और CGS unit अगर SI unit है यह और हम CGS unit ले तो यह क्या हो जाएगा centimeter per second इस तरह से हम लोगों ने आज ionic velocity और ionic mobility के बारे में जाना थैंक यूँ आज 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 आज